बॉलीवुड एक्टर varundhawan ने हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और badrinathkidulhaniya से खूब धमाल मचाया था। अब एक्टर दुल्हनिया फ्रेंचाइजी की अगली इंस्टॉलमेंट में तीसरी बार दुल्हा बनने वाले हैं। हालाँकि इस बार उनकी दुल्हनिया aliabhatt नहीं होंगी। दरअसल varundhawan की बवाल एक्ट्रेस ने dulhaniya3 से aliabhatt को रिप्लेस कर दिया है। पीपिंगमून की एक रिपोर्ट के मुताबिक varundhawan के साथ बवाल में स्क्रीन शेयर कर चुकी janvikappoor इस बार फ्रेंचाइजी की नई दुल्हनिया होंगी। हालाँकि ये क्लियर नहीं हो पाया है कि आलिया हिट फ्रेंचाइजी में क्यों नहीं लौट रही हैं। हो सकता है कि डेट इश्यू की वजह से aliabhatt ने dulhaniya3 को ना कहा हो। अगर रिपोर्ट सच है तो पिछले साल रिलीज हुई बवाल के बाद वरुण और janvikappoor एक बार फिर स्क्रीन शेयर करते हुए नजर आएँगे। रिपोर्ट के मुताबिक शशांक खेतान dulhaniya3 को डायरेक्ट करेंगे। रिपोर्ट की माने तो dulhaniya3 में एक अलग स्टोरी और किरदार होंगे और यह किसी भी तरह से पिछले पार्ट से कनेक्टेड नहीं होगी। इससे पहले badrinathkidulhaniya और हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया की कहानी भी एक दूसरे से अलग थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन शुरू हो चुका है और अगले कुछ महीनों में इसकी शूटिंग शुरू हो जाएगी। हालाँकि धर्मा प्रोडक्शंस और करण जौहर ने अभी तक रिपोर्ट पर कोई रिएक्शन नहीं दिया है। वर्क फ्रंट की बात करें तो varundhawan फिलहाल एटली के साथ थेरी के रीमेक में बिजी हैं। इसके अलावा वे सामंथा रुथ प्रभु के साथ सिटाडल इंडिया में नजर आएँगे। वहीं janvikappoor के पास सिद्धार्थ मल्होत्रा और टाइगर श्रॉफ के साथ फिल्में हैं। उनके पास जूनियर एनटीआर के साथ देवारा भी। ये फिल्म जाह्नवी की तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू फिल्म होगी।